श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। साथ ही भगवान गणेश जी के सामने आपको कौन से उपाय करने हैं जिनसे आपकी हर मनोकामना पूरी हो। जो भी चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, ganesh chaturthi का जो दिन होता है ये बहुत बड़ा दिन होता है। इस दिन भगवान गजानन सभी के संकटों को दूर करते हैं। ganesh chaturthi के दिन जो व्यक्ति भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं उनके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाती हैं। सर्वप्रथम आपको क्या करना है, जो हरी दुर्वा होती है उसे गंगा जल से धो लेना है। एक लोटे में जल लेना है और उसमें आपको हरी दुर्वा डाल देनी है। उस लोटे के अंदर ग्यारह चावल के दाने आपको डाल देने हैं। साथ ही एक मीठा पान लेना है, एक नारियल लेना है, दो केले के फल लेने हैं और एक दीपक बनाना है। यह सभी सामग्री लेकर के भगवान गणेश जी के सामने जाएंगे और साथ ही तिल के मोदक हाथ से बना करके ले जाएं। नहीं तो आप बूंदी के मोदक ले आएँ, तिल के मिल जाएं तो ज़्यादा अच्छा है। भगवान गणेश जी से सर्वप्रथम पहले नमस्कार करेंगे, अपना नाम और गोत्र उच्चारण करेंगे। उसके बाद में लोटे में पड़ी हुई हरी दुर्वा भगवान गणेश जी के हाथ में रख देनी है आपको। उसके बाद भगवान गणेश जी के सामने मोदक रख देने हैं, नारियल केला रख देना है, भगवान के सामने आपको पान रख देना है और दीपक जला करके उसमें दो लौंग डाल देनी है। उसके बाद में ओम गंगणपते नमः, ओम गंगणपते नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है। उसके बाद में नारियल और केले का फल उठा लाना है और यह प्रसाद के रूप में आपको खाना चाहिए। ऐसा करने से भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। किसी के नाम से उपाय कर सकते हैं, अपने नाम से कर सकते हैं, आप सभी की मनोकामना पूरी होगी। इस दिन बहुत बड़ा योग बन रहा है। तीन ग्रहण की बहुत बड़ी शुभ दृष्टि नौ राशियों पर है, जिससे नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। तीन राशि वालों को विशेष ध्यान देना होगा, बाकी नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। पहली है वृषभ राशि, दूसरी है मिथुन राशि, तीसरी है सिंह राशि, चौथी है तुला राशि, पांचवी है धनु राशि, छठवीं है मकर राशि, सातवीं है कुंभ राशि, आठवीं है नौ राशि। मीन राशि जो आठवीं राशि है वह है मीन राशि और नौवीं जो राशि है वह बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। उन पर बहुत ही अच्छी ग्रहण की शुभ दृष्टि है और यह राशि है कन्या राशि। तो दोस्तों, ये नौ राशियां हैं जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, जिनका योग बहुत ही अच्छा है। आने वाला समय इन राशियों के लिए बेहद ही खुशी भरा रहने वाला है। अर्निंग बढ़ेगी, व्यापार करने की सोच रहे हैं, कोई रास्ता नहीं मिल पा रहा है, भगवान गणेश जी की कृपा से आपके इन्वेस्ट करने का रास्ता भी नजर आएगा। जॉब के लिए परेशानी है, बच्चों के लिए परेशान है तो वो परेशानी भी आपकी दूर होगी। लेकिन आपको उपाय करना है।
साथ ही प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रही है तो भगवान गणेश जी से प्रार्थना ज़रूर करें कि प्रभु हमारे प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रही है तो आपको रास्ता ज़रूर नजर आएगा। ये उपाय करें सभी राशि वाले, बारह राशि वाले, सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी। और भगवान शिव का अभिषेक जरूर करें। थोड़ा सा गाय का घी और शक्कर मिक्स करके शहद के साथ में शिवलिंग पर समर्पित करें, एक बेलपत्र के साथ में, मनोकामना आपकी अवश्य।